Good morning class third. बच्चों सब्जेक्ट है आपका social studies. So please open your social studies book. और इसमें आज से मैं आपका Revision स्टार्ट करने जा रही हूँ। तो आपके जितने भी अभी तक हम लोगों ने लेसन्स पढ़ लिए हैं उसको अभी हम रोक देंगे और अभी हम फर्स्ट लेसन से आपका Revision स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आप भी अपनी सोशल स्टडीज़ की बुक ओपन करिए और इसमें ध्यान से देखिए आप क्या करेंगे। तो चलिए बुक ओपन करते हैं। लेसन नंबर वन से मैं आज आपका Revision करवा रही हूँ। चैप्टर है वन पॉइंट ज़ीरो वन, लेसन का नेम है द अर्थ आवर होम, ठीक है। तो इसमें से देखिए लेसन नंबर वन से मैं आपको कुछ Revision दे रही हूँ। तो देखिए class third, Subject-Social Studies, date twenty first August two thousand twenty one, Revision from lesson one और लेसन का नाम है the earth our home. Question number one मैंने इसमें आपको दिया है what is the shape of the earth. हमारी जो पृथ्वी है उसका आकार कैसा है। तो आपको लेसन पढ़ाया था, आपको पता होगा हमारी पृथ्वी का शेप कैसा है। तो देखिए the earth is like a huge ball. जो हमारी पृथ्वी है वो किसके जैसे दिखती है? एक विशाल, एक बहुत बड़ी बॉल की जैसे दिखती है, मतलब गोल। तो earth is like a huge ball, ठीक है। छोटा छोटा सा ही आंसर है, आपने लर्न करना है इसको। क्वेश्चन नंबर टू इसमें मैंने आपको दिया है name the two main parts of the earth. हमारी पृथ्वी के दो भाग कौन से हैं? ठीक है, हमारी पृथ्वी के दो भाग कौन से हैं? तो कौन से हैं? हमारी पृथ्वी में दो भाग हैं, एक भाग है हमारी धरती और एक भाग है उसमें पानी, लैंड एंड वाटर। तो पृथ्वी के दो भाग हैं, लैंड भूमि और पानी, लैंड एंड वाटर इसका आंसर है। थर्ड क्वेश्चन इसमें मैंने आपको दिया है who was Magellan. Magellan कौन थे? आपने लेसन पढ़ा था, उसमें आपको बताया गया था कि who was Magellan. तो मैगलन कौन थे? आंसर देखिए, Magellan was the first man to sail round the earth. Magellan कौन थे? मैगलन वो प्रथम पहले व्यक्ति थे जिन्होंने क्या किया था? पृथ्वी का सेल, मतलब पृथ्वी के चारों ओर उन्होंने क्या किया था? शिप में सेल किया था, मतलब उन्होंने यात्रा की थी पृथ्वी के चारों ओर। तो मैगलन है वो पहले व्यक्ति। तो आंसर है Magellan was the first man to sail round the earth, ठीक है। तो बच्चों सिर्फ मैं आपको तीन क्वेश्चन ही दे रही हूँ, लिखेंगे, लर्न करेंगे, अच्छी सी राइटिंग में आप इसको लिखेंगे।
इसीलिए थोड़ा थोड़ा काम दिया जा रहा है ताकि आपको लर्न करने का भी टाइम मिले, ठीक है ना? तो इसे अपनी सोशल स्टडीज़ की ही कॉपी में आपने करना है, ध्यान से लिखना है। सिर्फ लिखने से आपका मतलब नहीं होना चाहिए, आपका लिखना और लर्न करना है आपका मेन काम, ठीक है? तो इसे कर लीजिए आप अपनी सोशल स्टडीज़ की कॉपी में और साथ में लर्न भी करेंगे।